नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज की मेरी कहानी है garbhvati gay ki shiv bhakti. अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिए। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब सुनिए ये कहानी। किसी गांव में एक बूढ़ी माई रहती थी। उन बूढ़ी माँ के पास एक बहुत ही सुंदर सी गाय थी, जिससे वे बहुत प्रेम करती थी। वह गाय गर्भवती थी। एक दिन बूढ़ी माँ अपनी गाय को चारा डालते हुए कह रही थी, ये ले हरी हरी घास खा, तू गर्भवती है, पेट भरकर खाएगी तो तेरा बच्चा स्वस्थ पैदा होगा। मुझ बुढ़िया का एक तू ही तो सहारा है। गाय ने भी मन ही मन सोचा, और मेरा सहारा तुम हो माँ, कितना ख्याल रखती हो मेरा। बूढ़ी माँ अपनी गाय को अपनी बेटी जैसा प्यार करती थी और उधर गाय भी बूढ़ी माँ को अपनी माँ जैसा ही समझती थी। दोनों का रिश्ता माँ बेटी जैसा था, मगर यह रिश्ता ज़्यादा दिनों तक न रह सका। एक दिन अचानक ही बूढ़ी माँ चल बसी और गाय अनाथ हो गई। गाय बूढ़ी माँ की चिता के पास खड़ी सोचती है, माँ तुम तो मुझे अनाथ करके चली गई, अब पता नहीं मुझे कहाँ कहाँ भटकना पड़ेगा। यह सोचकर गाय वहाँ से चल देती है। बूढ़ी माँ धार्मिक विचारों की महिला थी और उनके साथ रहने के कारण गाय में भी गहरी धार्मिक आस्था पैदा हो गई थी। गाय भगवान शिव की सच्चे मन से भक्ति करती थी, इसलिए वह रंभाते हुए शिवलिंग के पास जाकर खड़ी हो जाती है और कहती है, हे महादेव, मेरी बूढ़ी माँ को बैकुंठ में जगह देना, साथ ही मेरी और मेरे होने वाले बच्चे की रक्षा करना भोलेनाथ। उस दिन के बाद गाय गांव के पास जंगल में भटकने लगती है। वह भूख लगने पर हरी हरी घास चरती है और फिर जंगल में पुराने शिवलिंग के पास आकर आराम करती है। सोते जागते और उठते बैठते वह बस भगवान शिव का नाम ही रटती रहती है। एक दिन गाय को जोर की भूख लग जाती है तो वह सोचती है, आज तो बहुत भूख लगी है और नदी के पास उगी कोमल कोमल घास खाने का मन है, आज उधर ही जाती हूँ। ऐसा सोचकर गाय कोमल घास की चाह में नदी की तरफ चल पड़ती है। उसी समय एक कसाई जंगल में किसी जानवर का शिकार करने के लिए घूम रहा था। कसाई जब गाय को देखता है तो उसके मन में लालच आ जाता है और वह मन में सोचता है, वाह, यह गाय तो बड़ी ही हष्ट-पुष्ट है और गर्भवती भी लगती है, क्यों न इसे घर ले चलूं। जब तक दूध देगी इसका दूध पीऊंगा और जब दूध देना बंद कर देगी तो इसे काट दूंगा और किसी को पता भी नहीं चलने दूंगा। यही सोचकर वह कसाई गाय को रस्सी से बांधकर घर ले आता है और सबसे छिपकर एक छप्पर में बांध देता है। गाय रंभाने लगती है तो कसाई उसके आगे घास डालकर उसकी पीठ पर हाथ फेरते हुए कहता है, अरे मैं एक कसाई हूँ, जानवरों को मारकर उनका मांस बेचना और खाना मेरा पेशा है, पर याद रख, तू जब तक मुझे दूध देती रहेगी मैं तुझे नहीं मारूंगा। कसाई की यह बात सुनकर गाय बहुत घबरा जाती है, मगर फिर मन को तसल्ली देते हुए खुद से कहती है, अरे भले ही यह आदमी कसाई है, मगर फिर भी जब तक मैं इसे दूध देती रहूंगी यह मुझे नहीं मारेगा, इसलिए मैं इसकी बात पर भरोसा कर लेती हूँ। यही सोचकर गाय शांत भाव से कसाई के घर रहने लगती है। कसाई गाय की खूब सेवा करता है और उसे पौष्टिक आहार देता है। इस कारण कुछ ही दिनों में गाय की सेहत और भी अच्छी हो जाती है। यह देख गाय खुश होती है और मन ही मन सोचती है, यह कसाई तो मेरा बहुत ख्याल रखता है। जब मेरा बच्चा जन्म लेगा और मेरे थन में दूध उतरेगा तब मैं इस कसाई को दोनों वक्त बाल्टी भर भर के दूध दूंगी। मगर कसाई एक कसाई था और इसी कारण उसे हर जानवर में बस मांस ही दिखता था। वह अपने घर कोई जानवर पालता भी था तो उसे काटने के लिए ही पालता था। एक दिन उसके पास मांस का एक बड़ा ऑर्डर आता है तो वह गाय की ओर देखते हुए कहता है, क्यों न इसको काट कर बेच दूं। अरे किसे पता चलेगा कि यह मांस गाय का है या जंगली भैंसे का। यही सोचकर कसाई गाय को काटने के लिए तैयार हो जाता है और गाय थर थर कांपते हुए भगवान शिव को याद करती है और कहती है, हे महादेव, मैंने आपकी मन से भक्ति की है, मेरी भक्ति की लाज रखो भगवान, और इस कसाई से मेरी और मेरे गर्भ में पल रहे मेरे बच्चे की रक्षा करो। गाय के यह कहते ही शिवलिंग से एक नाग निकलता है और कसाई के घर प्रकट होकर उसे डस लेता है। हाय, मुझे नाग ने डस लिया। अरे गाय को काटने की बात सोचकर मैंने बहुत बड़ा पाप किया, भगवान ने मुझे मेरे उसी पाप की सजा दी है। यह कहते हुए कसाई वहीं मर जाता है और भगवान शिव के चमत्कार से गाय कसाई की कैद से आजाद होकर जंगल की ओर चली जाती है और कहती है, हे महादेव, आपने मेरे और मेरे बच्चे के प्राण बचाकर हम पर बहुत बड़ा उपकार किया है। उस दिन के बाद गाय जंगल में ही रहने लगती है। धीरे धीरे बच्चे को जन्म देने का समय निकट आता है तो गाय का घूमना कम होता जाता है। वह एक पेड़ के नीचे आराम करती और उसी के आसपास घास चर लेती। वह हर समय अपने होने वाले बच्चे के बारे में सोचती रहती और कहती, मुझे बेटा हो या बेटी, मैं अपने बच्चे को बहुत प्यार दूंगी, अपने बच्चे के साथ खेलूंगी और उसे भी भगवान शिव की भक्ति के लिए प्रेरित करूंगी। एक दिन गाय घास चरने जाती है तो उसे प्यास सताने लगती है। वह सोचती है, मुझे तो बहुत प्यास लगी है, पर थक भी तो गई हूँ, पर नदी पर पानी पीने तो जाना ही पड़ेगा। यही सोचकर गाय नदी पर पानी पीने के लिए चली जाती है।
और जब वह गाय पानी पी रही होती है तो अचानक ही उस पर एक भूखे बाघ की नज़र पड़ जाती है। बाघ सोचता है, वाह, आज कई दिनों के बाद कोई बड़ा शिकार मिला है, बहुत भूखा हूँ, अब तो इसे खाकर ही पानी पीऊंगा। यह कहकर बाघ गाय पर झपट पड़ता है और उसकी टांग को अपने जबड़े में जकड़ लेता है। खून बहने लगता है और गाय दर्द से कराह उठती है और कहती है, हे महादेव, मेरी रक्षा करो, मुझ पर तो संकट पर संकट आ रहे हैं। गाय जैसे ही भगवान शिव को याद करती है, भगवान शिव उसके सामने प्रकट हो जाते हैं और कहते हैं, बाघ, तुम अपने भोजन के लिए कोई और शिकार ढूंढो। यह गाय मेरी भक्त है और मैं अपने भक्त की हमेशा रक्षा करता हूँ। यह सुनते ही बाघ गाय को छोड़कर भाग जाता है और महादेव अपनी दिव्य शक्ति से गाय के घावों को ठीक कर देते हैं। फिर गाय को अपना आशीर्वाद देते हुए कहते हैं, मैं तुम्हारी भक्ति से बहुत प्रसन्न हूँ। आज के बाद तुम और तुम्हारा होने वाला बच्चा सदैव सुखी रहेंगे। अब तुम पर कोई संकट नहीं आएगा। यह कहकर भगवान शिव अदृश्य हो जाते हैं। गाय जंगल में आगे बढ़ती है तो उसे एक महात्मा जी मिल जाते हैं। महात्मा जी गाय से कहते हैं, हे गौमाता, मेरी आपसे विनती है कि आप मेरे साथ मेरे आश्रम में चलकर रहें। इससे हम साधुओं को आपकी सेवा और आपके अमृत समान दुग्ध पान करने का अवसर मिलेगा। गाय महात्मा जी की बात मान लेती है और खुशी खुशी महात्मा जी के आश्रम में रहने लगती है। कुछ दिन बाद वह बहुत ही सुंदर बछड़े को जन्म देती है और इसी खुशी में आश्रम में उत्सव मनाया जाता है। इस पर गाय खुश होकर भगवान शिव का धन्यवाद करते हुए कहती है, हे महादेव, आपकी कृपा से मुझे संत महात्माओं का साथ मिल गया। यहाँ मैं और मेरा बच्चा बहुत खुश रहेंगे। उस दिन के बाद गाय और उसके बच्चे पर कोई संकट नहीं आता। वे दोनों संतों के सानिध्य में सदैव ईश्वर भक्ति में लीन रहते हैं। जय हो भगवान शिव की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।